हेलो गाइज, आज की इस प्रॉपर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं commander Ali academy of merchant navy Hyderabad के बारे में। तो आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल पे अगर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो चलिए let's start the video. First of all आपको बता दें, अगर आप नूसी मैरीटाइम एकेडमी गोवा, उड़ीसा मैरीटाइम एकेडमी और टी एस रहमान इन तीन कॉलेज में एडमिशन नहीं हुआ है तो आपके लिए ये college one of the best है। और गाइज ये कॉलेज वीक स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप पढ़ने में थोड़ा कमज़ोर हैं, अगर आप प्रॉपर इंग्लिश नहीं समझ सकते हैं तो आपके लिए कॉलेज बेस्ट है। और गाइज इस इंस्टीट्यूट में स्टडी बहुत ही अच्छा है। जितने भी टीचर्स हैं सभी टीचर्स के पास बहुत ही अच्छा खासा अनुभव है। और गाइज इस इंस्टीट्यूट में प्रैक्टिकल में हर एक इक्विपमेंट मिल जाएगा, आपको प्रैक्टिकल करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको स्विमिंग पूल मिलेगा, इसमें शिप मॉडल भी है और लाइफ बोट है, सब कुछ इस इंस्टीट्यूट में आपको उपलब्ध है, कोई भी आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। और गाइज इस एकेडमी का रिजल्ट मोस्टली 95% से एबव ही रहता है। इस एकेडमी का रिजल्ट बहुत ही अच्छा रहता है। मोस्टली एक या दो, ज़्यादा से ज़्यादा तीन स्टूडेंट फेल हो सकते हैं, इससे ज़्यादा कभी इस इंस्टीट्यूट में कभी स्टूडेंट्स फेल हुए नहीं हैं। गाइज अब बात करते हैं प्लेसमेंट की। तो इंडियन कोस्टल के टग पर आपको प्लेसमेंट फ्री में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगर आप अच्छी या बड़ी आईटीएफ कंपनी में जाना चाहते हैं या कोई बड़े अच्छे शिप पे जाना चाहते हैं तो आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा। और गाइज वीडियो के एंड में हम आपको बताएंगे कि इस, इस एकेडमी में आपको एडमिशन कैसे लेना है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करें। और गाइज इस इंस्टीट्यूट में एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि अगर आपको प्रॉपर इंग्लिश बोलना नहीं आता है तो आप इस इंस्टीट्यूट में आप इंग्लिश बोलना सीख जाएंगे, क्योंकि इस एकेडमी में तेलुगु स्टूडेंट भी आते हैं जो वहाँ लोकल के स्टूडेंट होते हैं, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट तेलंगाना में है तो वहाँ पे जो स्टूडेंट आसपास के स्टूडेंट आते हैं वो तेलुगु में बात करते हैं। जो तेलुगु में बात करते हैं तो अगर आप उनसे बात करोगे तो आप इंग्लिश में बात करोगे, क्योंकि उनको हिंदी तो आता नहीं है। अगर आप उनके साथ रहोगे, उनके साथ बात करोगे, उनके साथ ड्यूटी करोगे, उनके साथ स्टडी करोगे तो आप निश्चित है कि उनसे आप बात करोगे। अगर आप उनसे बात करोगे तो आपको इंग्लिश में ही प्रॉपर बात करना होगा, तो आपकी इससे इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा मजबूत होगी। और गाइज फीस की बात करें तो अराउंड टू लाख फीस है इस कॉलेज की और इलेवन थाउजेंड रुपये अलग से आपको पे करना पड़ेगा। और गाइज इस कॉलेज में एक बात और है कि फ़ोन अलाउड नहीं रहता है, फ़ोन आपको अलाउड नहीं रहता है। ओनली आपको संडे को फ़ोन मिलेगा और वो भी पाँच से छः घंटे के लिए। उसमें आप घर पे अपना बात कर सकते हैं, अपने फ्रेंड फ्रेंडों से बात कर सकते हैं, अपने रिलेशन में जिससे बात करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। और गाइज इस इंस्टीट्यूट में खाना पीना और रहने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की। तो आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए और टेंथ स्टैंडर्ड में आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आई साइट आपकी सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। एडमिशन लेने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना होगा commander Ali academy of merchant navy Hyderabad. वहाँ पर आपको कंटेक्ट नंबर मिल जाएगा और ईमेल आईडी मिल जाएगा। आप कंटेक्ट कर सकते हैं और या आप ईमेल कर सकते हैं। जब आप कंटेक्ट करेंगे तो वो ट्वेंटी थाउजेंड्स रुपये आपको पे करने के लिए बोलेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए, तो आपको वो चार्ज देना पड़ेगा और आपको पे कर देना है, क्योंकि ये डीजी अप्रूव्ड कॉलेज है। इस कॉलेज में कोई भी फ्रॉड काम नहीं होता है। गाइज, एडमिशन के लिए इस एकेडमी में कोई भी एंट्रेंस टेस्ट या इंटरव्यू नहीं होता है, आपका डायरेक्ट एडमिशन होता है। और गाइज, फीस पे करने के बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर सेंड कर दिया जाएगा और उस लेटर में आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिया जाए दिया जाएगा। आप प्रॉपर रीड कर सकते हैं और प्रॉपर रीड करने के बाद उसमें जो भी मेंशन होगा वो आपको रीड करने के बाद जो भी उसमें बताया जाएगा वो आपको प्रॉपर फॉलो करना है। और आप इसके बाद जो भी उसमें डेट होगा वो आप उस डेट को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइज, इस एकेडमी की कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। तो यही था हमारा वीडियो, और आपको अगर पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। और वीडियो देखने के बाद अगर आपके मन में कोई डाउट्स रह जाता है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, हम आपको वहाँ पर प्रॉपर रिप्लाई करेंगे। तो thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe my channel. Thank you, thank you so much.